Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो चलिए आज Jharkhand ki Rani का सैर करते हैं हम लोग। Jharkhand ki Rani नेतरहाट को कहा जाता है और नेतरहाट की वादियाँ तो आप भूल नहीं सकते हैं। और आप अगर नेतरहाट नहीं आए हैं तो ज़रूर आने का कोशिश करेंगे और आप कश्मीर जैसे Jharkhand में भी यहाँ का मस्ती ले सकते हैं। आप देख सकते हैं सबसे फर्स्ट नेतरहाट का Sunrise point, इसको कोयल व्यू पॉइंट भी बोला जाता है, जो कि प्रकृति की वादियाँ में सुंदर सा दृश्य दिखता है Sunrise point. आप यहाँ पे आके Sunrise point का नज़ारा देख सकते हैं। आपको जो है यहाँ पे जंगलों से घिरा हुआ बहुत ही घनघोर जंगल मिलेगा और यहाँ का जो प्रकृति है ना मनमोह लेती है दोस्तों। दूसरी बात आगे हम देखते हैं दूसरे में, इसमें आएगा एक नेतरहाट में ही छोटा सा झील है और इस झील में अब बोटिंग की भी सुविधाएं की जा रही है। यहाँ पहले से डेवलप नहीं था, लेकिन अब इस क्षेत्र को पार्क के रूप में भी बनाया जा रहा है, जिसमें आप सैलानियों के लिए ठहरने और मस्ती करने का प्लेस बहुत ही खूबसूरत बनाया जा रहा है। इसके बाद देखते हैं पाइन फॉरेस्ट। आप पाइन फॉरेस्ट का नज़ारा और यहाँ फ़ोटो खिंचाने के लिए तो आप भूल नहीं सकते हैं दोस्तों। यहाँ आए तो यहाँ का एक पिक्चर ना हो वो हो नहीं सकता है। फिर प्रकृति की गोद में ही एक छोटी सी झरना बहते हुए, जो कि अपर घघारी है, यहाँ का जो पानी जो बल कल कल करते बहती है, उसका मनमोह लेने वाली नज़ारा, प्रकृति की गोद में एक छोटा सा झील का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत लगता है दोस्तों। और लास्ट जो है इसमें नेतरहाट की खूबसूरत और अधूरी भरी प्रेम कहानी का एक निशाना है Sunset point, यानी कि इसको मैग्नोलिया पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ हजारों की संख्या में प्रतिदिन लोग आते हैं और इस Sunset point का सूर्यास्त का नज़ारा देखते हैं। और आप सूर्यास्त का नज़ारा आप ज़रूर आके देखें अगर नहीं आए हैं तो। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।